hssc assistant lineman का जो एग्जाम कंडक्ट किया गया था Morning शिफ्ट में, उसमें जितने भी क्वेश्चन आए थे उनको डिस्कस करेंगे। यदि आपको HSSC के और भी क्वेश्चन पेपर देखने विद सॉल्यूशन तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको HSSC के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चमक का पर्यायवाची नहीं है? तो आभा, प्रकाश और दमक, ये तीनों क्या होते हैं? चमक के पर्यायवाची। लेकिन जो दर्प है ये क्या नहीं होता? चमक का पर्यायवाची नहीं होता। तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एक का विलोम है, यानी कि उल्टा है? तो एक का उल्टा क्या होता है? अनेक। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए मुहावरे का सही अर्थ बताएं। तो चल बसना, तो ये जो आपने मुहावरा बहुत बार सुना होगा, इसका मतलब क्या होता है? मर जाना। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित किए गए शब्द का सही एक वचन चुने। तो माँ ने मेरे लिए घी बनाई, तो इसमें जो घी है ये आपको पता होगा, इसका एक वचन भी क्या होता है? घी होता है। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीति शब्द का बहुवचन का सही चयन कीजिए। तो इसमें जो रीति का बहुवचन क्या बनेगा? तो रीतियाँ। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। इसमें जो या होगा इसके ऊपर चंद्र बिंदु लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct synonym for the word given below. Startle, देखिए सिनोनिम का मतलब होता है सेम शब्द, यानी कि समानार्थक। तो स्टार्टल का जो मतलब होता है ये होता है चौंकना या फिर आश्चर्य। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? सरप्राइज, क्योंकि सरप्राइज का मतलब भी क्या होता है? चौंकना या फिर आश्चर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct antonym for the word given below. Antonym का मतलब होता है उल्टा, यानी कि विपरीतार्थक, या फिर इसको विलोम बोलते हैं। तो हॉस्टाइल का जो है मतलब होता है विरोधी, यानी कि विरोध करना, यानी कि किसी की हेल्प नहीं करना। तो इसका जो एंटोनिम हो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? हेल्पफुल, यानी कि मदद करना। हॉस्टाइल का मतलब होता है मदद नहीं करना, जिसको विरोधी बोलते हैं, और हेल्पफुल का मतलब होता है सहायता करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? A option. नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the correct meaning for a piece of cake. तो इसका करेक्ट मीनिंग क्या होना चाहिए? देखिए आपको पता होगा ए पीस ऑफ केक का मतलब क्या है, केक को काटना बिल्कुल ईजी है। तो ईजी वर्क क्या होता है? यानी कि एन ईजी जॉब। अब यहाँ पे डिफिकल्टी वर्ड यूज किया गया, यहाँ पे भी डिफिकल्टी, यहाँ पे भी डिफिकल्टी, तो ये तीनों आपस में जो है पहले ही कैंसिल हो जाएंगे, क्योंकि केक काटना क्या है कि ईजी काम है। तो ये क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन क्या होगा इसका? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the grammatically correct sentence from the given option. तो यहाँ पे देखिए पहला जो इसमें दिया गया यहाँ पे आई यूज नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या यूज नहीं होगा? आई। तो इसमें जो है और शॉपिंग के साथ क्या लगता है? फॉर। तो यहाँ पे इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? C option. Tara took Aman and me for shopping. तो शॉपिंग के साथ क्या लगेगा यहाँ पे? फॉर। फॉर तो ऊपर भी लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे आई यूज किया गया, तो आई की जगह क्या आएगा? मी। तो इसमें सी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, complete the sentence using correct option for each blank that best fits the meaning for the sentence as a whole. तो यहाँ पे खालिस्तान में आपको एक ऐसा वर्ड भरना है जो इसके लिए बिल्कुल फिट हो। तो यहाँ पे लाइन दी गई है कि I don't have a car because I can not Khalistan the price. मेरे पास जो है कार नहीं है, क्यों नहीं है? देखो आपको पता होगा कार क्यों नहीं है, तो इसके जो लिए जो हमारे पास पैसे नहीं होते इसलिए कार नहीं होती। तो यानी कि मैं इसको अफोर्ड नहीं कर सकता, यानी कि इसके लिए इतने मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं दे सकूँ, यानी इतने पैसे मैं नहीं जुटा सकता। तो क्या क्या आ जाएगा, अफोर्ड, कि मैं इसको जो है खरीद नहीं सकता। तो ये ऑप्शन राइट होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following was the first Indian member of House of Common of the United Kingdom, जो है किंगडम। यहाँ पे देखिए आप ध्यान से देखेंगे तो नीचे हिंदी में भी दिया गया है, तो आप इसको हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों में पढ़ सकते हैं। तो यूनाइटेड किंगडम के हाउस ऑफ कॉमन्स के पहले भारतीय सदस्य निम्नलिखित में से कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पिंक बॉल टेस्ट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका वजन 100 ग्राम होता है, तो ये क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी है? तो जो मानस है ये क्या है, जो इसकी ब्रह्मपुत्र की क्या है, सहायक नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला स्तर की पंचायत को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जिला परिषद। तो सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरकार का वह रूप जहां सर्वोच्च सत्ता या शासन एक व्यक्ति या संस्था के हाथ में होती है उसे खालिस्तान कहते हैं। तो उसको क्या कहते हैं, तानाशाही। यदि वो जो सत्ता है एक ही आदमी के या फिर एक ही संस्था के हाथ में होती है उसको तानाशाही बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में खालिस्तान शहर को बुनकरों के शहर के नाम से जाना जाता है, तो पानीपत शहर को क्या बोलते हैं, बुनकरों का शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, श्री धर्मवीर। सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 जनवरी 2019 को पौराणिक नदी सरस्वती को पुनर्जीवित करने के लिए कौन सी परियोजना को मंजूरी दी गई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी कितनी परियोजना को मंजूरी दी गई, तो 11। तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 परियोजनाओं की जो है आधारशिला रखने के लिए हरियाणा के किस स्थान का दौरा किया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कुरुक्षेत्र। बी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2020 की स्थिति में हरियाणा के मुख्य सचिव कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, श्रीमती केशनी आनंद अरोड़ा आईएएस। तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2020 की स्थिति में हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मनोहर लाल खट्टर। डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वस्थ सर्वेक्षण 2019 के अनुसार हरियाणा का कौन सा शहर सबसे स्वस्थ माना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, करनाल। बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान में हरियाणा को प्रचुर मात्रा में अनाज और जो है अपार धन की भूमि के रूप में जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाभारत। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र जिले के उस कस्बे का नाम क्या था जहां कृष्ण ने अर्जुन को भगवत गीता का उपदेश दिया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्योतिसर। डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर को हरियाणा के हृदय के नाम से जाना जाता है? तो किसको बोलते हैं? जींद को। बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के पंचकुला जिले में कौन सा बांध स्थित है? तो हरियाणा के पंचकुला में जो है कौशल्या बांध स्थित है। ए ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा में खालिस्तान विधानसभा सदस्य होते हैं जो सीधे एकल निर्वाचन क्षेत्रों से चुने जाते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नब्बे विधानसभा सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2020 को हरियाणा के शिक्षा मंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कंवरपाल गुर्जर। तो इसमें डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा का राज्य पक्षी कौन सा है? तो क्या है इसका? ब्लैक फ्रांकोलिन। तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट, जिसको बोलते हैं हम काला तितर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये क्या पूछा है? राष्ट्रीय पक्षी पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालेसर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो ये कहाँ पे है? यमुनानगर में। बी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट है, खालिस्तान हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है, तो क्या है? हिरण उद्यान। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट, यानी कि हिरण पार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की सबसे आम भाषा कौन सी है? तो हरियाणा में कौन सी आम भाषा बोली जाती है? हरियाणवी। बी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान ने हिंदी पत्रिका संदेश की शुरुआत की, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंडित नेकीराम शर्मा ने। बी ऑप्शन डी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान हरियाणा के पहले आधिकारिक राज्य कवि थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उदय भानु हंस। सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खालिस्तान विख्यात कवि थे जिन्होंने विनोबा भावे के संदेश को जन जन तक पहुंचाने के लिए अपने मधुर गीतों का इस्तेमाल किया था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भाई परमानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खालिस्तान ऑपरेटिंग सिस्टम अलग अलग टर्मिनल पर स्थित उद्योगकर्ताओं को एक ही समय में एक ही कंप्यूटर सिस्टम का उपयोग करने में सक्षम बनाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? मल्टीटास्किंग। सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीयू चिप्स खालिस्तान कार्यात्मक सेशन में बना होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार, यानी कि CPU chips are composed of four functional section. Next question है, खालिस्तान मॉड्यूल एक ऐसा उपकरण है जो बोले गए शब्दों को ऐसी जानकारी में परिवर्तित करता है जिसे कंप्यूटर द्वारा पहचानना जो है पहचाना जा सकता है और उसे प्रोसेस किया जा सकता है, तो इसको बोलते हैं वॉइस रिकॉग्नाइजेशन। तो इसमें बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल हैकिंग कितने तरीके से की जा सकती है? तो ईमेल हैकिंग जो है तीन तरीकों से की जा सकती है। सी ऑप्शन इसका राइट है।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नंबर दिए गए हैं नौ सौ बयासी, नौ सौ चालीस, नौ सौ, यहाँ पे अगला नंबर क्या आएगा ये आपको बताना, और उससे अगला जो नंबर ये क्या गया आठ सौ छब्बीस। देखिए यहाँ पे मैं नंबरों को दोबारा से एक बार लिख लेता हूँ अच्छे से, फिर आपको समझ में आ जाएगा, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे मैंने नंबर लिख लिया नौ सौ बयासी, अगला जो नंबर है ये नौ सौ चालीस है, अगला जो नंबर है ये नौ सौ है, नेक्स्ट नंबर यहाँ पे बताना, और लास्ट में जो नंबर है वो क्या आठ सौ छब्बीस। देखिए नौ सौ बयासी में से कितना माइनस किया गया है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो बयालीस जो क्या कर दिया माइनस, नौ सौ चालीस का नौ सौ बना दिया तो इसमें से कितना माइनस कर दिया चालीस। देखिए आप बयालीस माइनस हुआ फिर चालीस हो गया, तो आगे अड़तीस करते हैं, तो जैसे मैं अड़तीस करता हूँ तो नौ सौ में से तो आठ सौ बासठ आएगा, ठीक है, आठ सौ बासठ। अब मैं आठ सौ बासठ में से नेक्स्ट जो नंबर है, क्योंकि अड़तीस के बाद छत्तीस माइनस करना है, तो मैं एक बार छत्तीस माइनस करके देख लेता हूँ ताकि हमारा आंसर मैच हो जाए। तो बारह में छः घटाएं छः, पाँच में से तीन गए दो, आठ, आठ सौ छब्बीस आना चाहिए, जो कि आपको आठ सौ छब्बीस दे रखा है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो नंबर आएगा वो क्या आएगा आठ सौ बासठ। पहले चालीस बयालीस घटाए, फिर चालीस, फिर अड़तीस, फिर छत्तीस। तो अपना जो राइट आंसर क्या हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे टेबल को टी ए बी एल ई को जो है X S Z A K D लिखते हैं, तो L I Z A R D को क्या लिखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ टी ए बी एल ई और इसी के नीचे लिख लेता हूँ एस जेड ए के डी। देखिए एस में यहाँ पे कितना ऐड कर दिया है, देखिए सॉरी ऐड नहीं किया, क्या कर दिया माइनस। तो टी में से एक माइनस करते हैं तो क्या आता है एस, एस के बाद टी आता है। तो ए में से यदि हम एक माइनस करते हैं तो जेड आएगा, बी में से एक माइनस करेंगे ए आएगा, एल में से एक माइनस करेंगे के आएगा, तो ई में से एक माइनस करेंगे डी। सभी में से एक एक माइनस किया गया है। तो यहाँ पे अगला नंबर दिया गया है L I Z A R D, ठीक है। तो यहाँ सभी में से एक एक माइनस कर लेते हैं, आप सभी में से जो है एक एक माइनस करेंगे तो एल में से जब आप एक माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा के, आई में से जब एक माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे एच, जेड में से एक माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा वाई, ए में से एक माइनस करेंगे तो क्या आएगा जेड, आर में से एक माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा क्यू, डी में से एक माइनस करेंगे कितना आ जाएगा सी। तो ये ऑप्शन देख लेंगे हम K H Y Z Q C, जो कि अपना बी ऑप्शन में दिया गया है, तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उस संख्या को चुने जो समूह में दूसरी संख्याओं से भिन्न है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ना तो इक्यावन कैसा नंबर है, कंपोजिट नंबर है जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर हैं। इक्यानवे भी एक कंपोजिट नंबर है, सतहत्तर भी एक कंपोजिट नंबर है। कंपोजिट नंबर को हिंदी में बोलते हैं जो है भाज्य संख्याएं, जिसके दो से ज़्यादा गुणनखंड होते हैं। इक्यावन आपको पता होगा तीन से भी भाग हो जाता है, सत्रह से भी हो जाता है, खुद इक्यावन से भी होता है, एक से भी होता है। इक्यानवे एक से भी होता है, सात से भी होता है, तेरह से भी होता है, इक्यानवे से भी होता है। सतहत्तर एक से भी हो जाता है, सात से भी, ग्यारह से भी और सतहत्तर से भी। लेकिन सतानवे केवल एक और सतानवे केवल दो से ही डिवाइड होता है, एक खुद से और एक एक से। तो ये कैसा नंबर है, एक प्राइम नंबर है। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पे नाइन्टी सेवन कैसा नंबर है, प्राइम नंबर है। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए इस सीरीज़ को कंप्लीट करना है, यहाँ पे मैं नीचे देखता हूँ तो यहाँ पे पहले मैं लिख लेता हूँ ए सी एम ओ, ठीक है। यहाँ पे इसके नीचे दिया गया है एफ एच आर टी, ठीक है। देखिए ए का यहाँ पे देखिए ए का यहाँ पे एच बना दिया तो एक सॉरी एफ बना दिया, तो ए का कैसे बना दिया, ए में कितना ऐड किया गया गया पाँच। सी का यहाँ पे एच बना दिया तो इसमें भी पाँच ऐड कर दिया, एम में भी पाँच ऐड कर दिया, ओ में भी पाँच ऐड कर दिया, ठीक है। सभी में पाँच पाँच ऐड किया गया है। तो इसी तरीके से यहाँ पे जी आई ओ क्यू सभी में पाँच पाँच ऐड कर लेते हैं। जब सभी में पाँच पाँच ऐड करेंगे, देखिए जी में जब पाँच ऐड करेंगे क्या आएगा एल, आई में पाँच ऐड करेंगे एन, ओ में पाँच ऐड करेंगे टी और क्यू में पाँच ऐड करेंगे वी, तो एल एन टी वी। तो ये ऑप्शन देख लेंगे हम, ये अपना जो है डी ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मोबाइल फ़ोन की कीमत छः हज़ार पाँच सौ रुपये है, उसे छः हज़ार तीन सौ सत्तर में बेच दिया तो हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। आपको पता होगा जो जितने रुपये में खरीदते हैं उसको क्रय मूल्य बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं कॉस्ट प्राइस। तो इसका कॉस्ट प्राइस दिया गया है छः हज़ार पाँच सौ रुपये। नेक्स्ट है यहाँ पे सेलिंग प्राइस कितने में बेचा गया है, जिसको हम एस पी बोलते हैं, छः हज़ार तीन सौ सत्तर में। देखो खरीदा था साढ़े छः हज़ार में, बेच दिया छः हज़ार तीन सौ सत्तर में, तो सीधी सी बात है ज़्यादा में खरीद के कम में बेचेंगे तो नुकसान होगा। तो लॉस कितने का होगा, लॉस निकालने का फार्मूला क्या होता है, cost price minus selling price. तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस छः हज़ार पाँच सौ रुपये है, सेलिंग प्राइस तीन छः हज़ार तीन सौ सत्तर, तो कितने का नुकसान हो गया यहाँ पे एक सौ तीस रुपये का क्या हो गया लॉस। अब लॉस प्रतिशत निकालने का आपका फार्मूला आना चाहिए, लॉस ऊपर सीपी नीचे मल्टीप्लाई में हंड्रेड। तो यहाँ पे लॉस हो रहा है एक सौ तीस रुपये का, खरीदा कितने में था वो नीचे लिख लेंगे छः हज़ार पाँच सौ में मल्टीप्लाई में सौ। तो देखिए यहाँ पे दो जीरो से तो दो जीरो काट लेंगे, पैंसठ से काट लेते हैं एक सौ तीन को, एक सौ तीस को दो पे कट जाएगा, तो दो परसेंट के क्या हो जाएगा लॉस। तो इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे कौन सा ऑप्शन दे रखा है, तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट। नेक्स्ट यहाँ पे जो है सिंप्लीफिकेशन करना है, बदमाश रूल है, B O D M A S. सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व करते हैं, फिर ऑफ का मतलब होता है गुणा, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर ऐड और लास्ट में सब्ट्रैक्ट, ठीक है। एम का मतलब मल्टीप्लाई, सॉरी ब्रैकेट ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, डी का मतलब डिवाइड, यहाँ पे जो एम है इसका मतलब भी मल्टीप्लाई। तो इस तरीके से आप जो है इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। ब्रैकेट आपको पता होगा एक स्मॉल होती है, एक करली होती है और एक लार्ज बोलते हैं जिसको स्क्वायर ब्रैकेट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे सोल्व करते हैं, सबसे अंदर वाला सोल्व करते हैं। देखिए आप स्टार दिया गया है ना, स्टार का मतलब है यहाँ पे मल्टीप्लाई। सबसे पहले अंदर वालों को डिवाइड करते हैं, पंद्रह को तीन से डिवाइड करें कितना आएगा तीन, सॉरी पाँच, तो एक सौ बीस प्लस में एक सौ तीस, सॉरी ओनली तीस, तीस मल्टीप्लाई में अंदर क्या है यहाँ पे तीस माइनस कितना आ जाएगा पाँच, ठीक है। अब अंदर वाले माइनस को सोल्व कर लेते हैं क्योंकि सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व होती है, तो तीस में से पाँच घटाएं कितना आ जाएगा पच्चीस। अब ब्रैकेट को फिर से सोल्व कर लेते हैं, तीस की और पच्चीस की मल्टीप्लाई करेंगे सात सौ पचास, सात सौ पचास में जब आप एक सौ बीस ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आठ सौ सत्तर। तो यहाँ पे ऑप्शन देख लेंगे हम आठ सौ सत्तर कौन से ऑप्शन में दे रखा है, सी ऑप्शन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 240 के 35 प्रतिशत का मान बताना है। तो यहाँ पे 240 का 240 प्रतिशत हटाने के लिए नीचे 100 लिखते हैं। ऑफ का मतलब क्या होता है, गुणा, 40 डिवाइड में 100, यानी कि 35 परसेंट ऑफ 240। तो 35, सॉरी यहाँ पे 40 परसेंट ले लिया मैंने, 35 परसेंट ऑफ 240, तो 35 गुणा में 240 डिवाइड में 100, इस तरीके से आप लिख सकते हैं इसको। तो यहाँ पे मैं सोल्व कर लेता हूँ, जीरो से जीरो काट लेता हूँ, दो से काटूंगा ये बारह पे, दो से काटूंगा पाँच से, पाँच से काटूंगा पैंतीस को सात पे, सात और बारह बचेगा, बारह के सात से मल्टीप्लाई करते हैं कितना आता है चौरासी, बारह सात चौरासी। तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि शालिनी, मालिनी और आरो जो है रोहिणी ने तीस हज़ार रुपये आपस में एक रेशो दो रेशो तीन में अनुपात में बांटे हैं तो रोहिणी का कितना हिस्सा है। देखो यहाँ पे रोहिणी का हिस्सा निकालना है तो इसको मैं आर से डिनोट कर लेता हूँ। यहाँ पे रोहिणी का जो है हिस्सा कितना है, तीन है, तीन को ऊपर लिख लूँगा डिवाइड में, इनका रेशियो का टोटल सम कितना हो रहा है, छः, कि वो नीचे लिख लूँगा, गुणा में रुपये कितने हैं टोटल तीस हज़ार, तो यहाँ पे लिख लेता हूँ थर्टी थाउजेंड। अब मैं सोल्व कर लेता हूँ, छः से काटूंगा तो ये कितने पे कट जाएगा पाँच हज़ार, पाँच हज़ार के और तीन हज़ार, तीन की मल्टीप्लाई करूँगा कितना जाएगा पंद्रह हज़ार। जो रोहिणी है इसका जो है कितना हिस्सा है पंद्रह हज़ार रुपये, तो इसमें ऑप्शन देख लेंगे हम, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप दूसरा तरीका इस तरीके से भी कर सकते हैं कि एक को एक्स मान लिया, दूसरा दो एक्स हो गया, तीसरा तीन एक्स हो गया, फिर x plus two x plus three x बराबर हो गया तीस हज़ार। यहाँ पे जोड़ लेते हैं तो सिक्स एक्स आ गया अपना तीस हज़ार, एक्स की वैल्यू आ जाएगी कितनी तीस हज़ार डिवाइड में छः यानी कि पाँच हज़ार। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू पाँच हज़ार आ गई, हमें जो है रोहिणी का निकालना तो ये तीन एक्स है, तो तीन गुना में पाँच हज़ार, तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं तो कितना आ जाएगा पंद्रह हज़ार। तो ये दूसरा तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलीय दर्पण जिसकी परावर्तक सतह अंदर की ओर मुड़ी होती है उसे खालिस्तान कहते हैं। देखो इस तरीके का यदि आप दर्पण लेते हैं और बाहर से इस तरीके से यदि पॉलिश कर देते हैं तो ये कनकेव लेंस होता है, सॉरी मिरर होता है, क्योंकि यहाँ पे दर्पण की बात की जा रही है, मिरर। केव का मतलब होता है गुफा, आप केव से भी याद रख सकते हैं, ठीक है। अंदर की तरफ जो है मुड़ा हुआ होता है तो इसका मतलब कनकेव, उत्तल बोलते हैं इसको, सॉरी अवतल बोलते हैं, कनकेव का मतलब अवतल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु शब्द ग्रीक भाषा खालिस्तान से लिया गया, जिसका मतलब क्या होता है अविभाज्य, तो इसका बोलते हैं हम एटम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विटामिन खालिस्तान की कमी से रतौंधी होता है, तो विटामिन ए की कमी से क्या होता है रतौंधी। एक एनर्जी मीटर में ड्राइविंग सिस्टम खालिस्तान, रजिस्टिंग सिस्टम और खालिस्तान बुनियादी निर्माण भागों को बनाते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मूविंग सिस्टम और ब्रेकिंग सिस्टम, सी ऑप्शन इसका राइट है। किस ऊर्जा मीटर सिस्टम में एक रोटेटिंग एल्यूमिनियम डिस्क होती है जिसे श्रृंखला और शंट मैग्नेट के वायु अंतराल के बीच रखा जाता है और एक सोफट पर चढ़ाया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मूविंग सिस्टम, बी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एनर्जी मीटर में जब चुंबकीय क्षेत्र एडी करंट पर परस्पर प्रभाव डालता है तब क्या होता है, तो एक टॉर्क उत्पन्न होता है जो बल लगाता है और डिस्क के घूमने का कारण बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एनर्जी मीटर में शंट इलेक्ट्रोमैग्नेट ड्राइविंग सिस्टम से कैसे जुड़ा होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शंट इलेक्ट्रोमैग्नेट का कोयल वितरण के साथ जुड़ा होता है और जो विपरीत वोल्टेज के अनुपातिक करंट को ले जाता है। सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे choose the correct expression. Faraday जो सेकंड लॉ उसकी बेस्ट एक्सप्रेशन कौन सी है? तो इसमें जो ई ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट, सॉरी ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ट्रांसफार्मर को जो है फेरसोरेसेंट ट्रांसफार्मर नियामक कहा जाता है? इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? A option, constant voltage transformer. Next question देखिए, विभिन्न शीतलन विधियों को लागू करने के लिए ट्रांसफार्मर प्रकार जिसका आकार 25 किलो वो जो है वाट एम्पियर है चुना जाता है, यह किस प्रकार का ट्रांसफार्मर है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Dry type transformer. Next question है, एक ट्रांसफार्मर में यदि माध्यमिक वोल्टेज प्राथमिक वोल्टेज से अधिक है तो यह किस प्रकार का ट्रांसफार्मर है? तो step up transformer, D option इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि एक विद्युत मशीन यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है तो इसे खालिस्तान कहते हैं। ठीक है, वे जो है यांत्रिक एनर्जी का मतलब ये है कि घूमना, घूम के एनर्जी कौन उत्पन्न करता है? तो ये आपको पता होगा जनरेटर करता है, क्योंकि जनरेटर को जब हम घुमाते हैं तो वो तेल के हेल्प से जो है घूमता रहता है और वो क्या उत्पन्न करता है? लाइट, बिजली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, इंडक्शन मोटर में सिंक्रोनस स्पीड खालिस्तान द्वारा दी जाती है, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मशीनों में वेव वाइंडिंग में समानांतर पथों की संख्या क्या है? तो ये कितनी है? दो। सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मोटर में एक परिदृश्य पर विचार करें तो इसका जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान एक सक्रिय इलेक्ट्रॉनिक घटक का उदाहरण है, तो कौन है? ट्रांजिस्टर। ये किसका उदाहरण है? एक एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तापमान या वातावरण में कार्बन कंपोजिशन अवरोधक रोड को इसकी जो है तैयारी के दौरान डाला जाने के लिए आवश्यक होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन में चौरस चौदह सौ डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब जो है रेजिस्टेंट कलर कोड को चार बैंड रेसिस्टर पर दाएं से बाएं चढ़ा होता है चढ़ाया जाता है तो बैंड रेसिस्टर का सहिष्णुता मान देता है। तो देखिए सहिष्णुता का मान मतलब क्या होता है यहाँ पे? टॉलरेंस वैल्यू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रथम, ए ऑप्शन, सी ऑप्शन इसका राइट है। खालिस्तान का उपयोग एक प्रतिरोध को आउटपुट करने के लिए किया जा सकता है जो उस पर लागू वोल्टेज का एक कार्य होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पोटेंशियोमीटर, डी ऑप्शन इसका राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा बैंड सिद्धांत के आधार पर सेमीकंडक्टर में लगभग एक खालिस्तान वैलेंस बैंड और लगभग खालिस्तान कंडक्शन बैंड और खालिस्तान निषिद्ध ऊर्जा अंतर है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहले में फुल आएगा, दूसरे में एम्पटी और लास्ट वाले में नैरो। यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा? On the basis of energy band theory semiconductor have an almost full valence band and almost empty conduct जो है conduction band and narrow forbidden energy gap. निम्नलिखित कारकों में से किसका उपयोग एक आंतरिक अर्धचालक के चालन संपत्ति को भिन्न करने के लिए किया जाता है? टेम्परेचर। आपको पता होगा जो सेमीकंडक्टर होते हैं उनको टेम्परेचर करते जो है देते हैं, उनको गर्म करते हैं तो लाइट है जो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन उनकी स्पीड बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 69, एन प्रकार के सेमीकंडक्टर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस घटक का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे देखिए, एक तो किया जाता है यहाँ पे जो है पेंटावैलेंट अशुद्धता का और एक किया जाता है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का। तो बी और सी सही है जो कि अपना सी ऑप्शन में दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 70, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आईसीएस का उपयोग करने का एक फायदा दर्शाता है? तो कम बिजली की खपत। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान कोड एक लीनियर आईसी का को दर्शाता है, तो कौन सा ये एल एच, ये ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एमएसआई चिप पर खालिस्तान एम्बेडेड घटक होते हैं, तो 10 से अधिक और 100 से कम, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। वे उपकरण जो एक ग्राफ शीट पर मापी जा रही मात्रा की रीडिंग को रिकॉर्ड करते हैं उन्हें खालिस्तान इंटरमेंट्स कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रिकॉर्डिंग, सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोरक को सूचक खालिस्तान टोरक को सूचक को इसमें स्थानांतरित करने के लिए एक संकेत उपकरण पर लगाया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डिफ्लेक्टिंग। यहाँ पे मैं आपको इंग्लिश में भी आप इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मापने वाला उपकरण जो नियंत्रण टॉर्क लगाने के लिए गुरुत्वाकर्षण नियंत्रण का उपयोग करता है केवल खालिस्तान स्थिति में उपयोग किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वर्टिकल, खड़े स्टैंड जो है खड़ी स्थिति में किया जा सकता है इसको यूज। रोशनी का मात्रक क्या है? तो रोशनी का मतलब क्या होता है? Lux, L U X. Next question है, एक कैंडेला के स्रोत के प्रति इकाई ठोस कोण में निहित फ्लक्स को खालिस्तान कहा जाता है, तो इसको राइट आंसर क्या हो जाएगा? ल्यूमेन। तो इसमें जो ए ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी सतह पर एक बिंदु पर रोशनी सतह और प्रकाश स्रोत के बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि विपरीत आनुपातिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिद्धांत पर फ्यूज काम करता है? तो ये करता है करंट का ताप प्रभाव, यानी कि heating effect of current. Next question है, कौन से फ्यूज आकार में बड़े होते हैं? तो जो डीसी फ्यूज होते हैं आकार में क्या होते हैं? बड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च वोल्टेज फ्यूज है? तो जो कारतूस प्रकार के जो है एच आर सी फ्यूज क्या होते हैं? ये उच्च वोल्टेज फ्यूज होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट्टी टू जो है, बुचोल्ज रिले एक सुरक्षा रिले है जिसका उपयोग तेल में डूबे हुए ट्रांसफार्मर में किया जाता है। बुचोल्ज रिले किन परिस्थितियों में काम नहीं करता? तो ट्रांसफार्मर तेल का स्तर गिरता है, उसमें जो है बफल ब्लेड का जो है संचलन होता है, यदि उसका जो तेल घटेगा तो उस कंडीशन में काम नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बिजली के तार स्टैंड के फ्रैक्चर का कारण बनते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक्सेसिव जो है क्रिप्ट, यानी कि अत्यधिक ऐंठन। देखिए बिजली के जो तार होते हैं यदि उनको ज़्यादा खिंचाव कर देंगे ना तो उनका टूटने का कारण होता है, क्योंकि वो गर्मी में आपको पता होगा सिकुड़ जाते हैं, ठंड में वो सॉरी गर्मी में खुल जाते हैं, यानी कि दूर दूर हो जाते हैं, और सर्दी में सिकुड़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा वाइंडिंग ट्रांसफार्मर की गाढ़ा घुमावदार से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैंडविच, बी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के अग्निशामक यंत्रों का उपयोग विद्युत उपकरणों या बिजली के उपकरणों में बिजली की आग को निकालने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वर्ग सी, सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ग ए एक्सटिंग्विशर की क्या भूमिका है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लकड़ी और कागज जैसे साधारण कंबस्टिबल पर उपयोग किया जाता है, यानी कि जो है सॉरी कंबस्टिबल पे यूज किया जाता है, ठीक है। जो क्लास ए एक्सटिंग्विशर होता है ये किस पे यूज करते हैं? जब लकड़ी या कागज के ऊपर आग वगैरह लग जाती है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी के एक्सटिंग्विशर के बारे में के कौन सा बयान गलत है? तो अग्नि त्रिकोण या ऑक्सीजन तत्व लेकर आग को बुझाता है। तो यहाँ पे इंग्लिश में आप पढ़ सकते हैं, extinguisher the fire by taking oxygen element of of the fire triangle. Next question है, तार स्थापना के बाद परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राउंडिंग कनेक्शन के लिए किस रंग के तार का उपयोग किया जाता है? तो हरे का यूज करते हैं, जिसको हम अर्थ जो अर्थिंग भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कारक किसी भी विद्युत उपकरण में स्थापित होने वाले तार के प्रकार को प्रभावित नहीं करता? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कलर कोड। कलर कोड से जो है कुछ फर्क नहीं पड़ता जो विद्युत के उपकरण होते हैं उनसे। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। यदि आपको hssc के और भी क्वेश्चन पेपर देखने विद सॉल्यूशन तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको hssc के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट।